ताजनगरी की धरा पर नववर्ष 2023 में 1 जनवरी से श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान महायज्ञ का आयोजन होने जा रहा है, जिसके पूजन के बाद 28 दिसंबर को भागवत कथा स्थल पर कार्यालय का उद्घाटन आगरा के संस्थापक मुरारीलाल गोयल एवं सुमन गोयल की मौजूदगी में किया गया।
ताजनगरी की धरा पर नववर्ष 2023 में 1 जनवरी से श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान महायज्ञ का आयोजन होने जा रहा है, जिसके भूमि पूजन के बाद 28 दिसंबर को भागवत कथा स्थल पर कार्यालय का उद्घाटन सेवा आगरा के संस्थापक मुरारी लाल गोयल एवं संस्थापिका सुमन गोयल की मौजूदगी में किया गया। यह भागवत कथा 1 जनवरी से रोहता स्थित पीएस गार्डन में होने जा रहा है।
विश्व कल्याण मिशन ट्रस्ट कथा आयोजन समिति 2023 रोहता ग्वालियर रोड आगरा द्वारा श्रीमद् भागवत कथा का दिव्य और भव्य आयोजन पीएस गार्डन रोहता पर आयोजित किया जा रहा है, जिसमें जिसको राष्ट्रीय संत चिन्मयानंद बापूजी के मुखारबिंद से ये गंगा बहने जा रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि आगरा में, आगरा की पावन धरा पर, इस भूमि पर ऐसा दिव्य आयोजन नववर्ष के उपलक्ष्य में किया जा रहा है। साल के प्रथम दिन से ही आपकी धार्मिक यात्रा प्रारंभ हो रही है। तो सभी भक्तों के लिए, सभी आगरा वासियों के लिए, सभी क्षेत्रवासियों के लिए, सभी आयोजन समिति के लिए इतने गौरव की बात है कि ऐसा दिव्य आयोजन जिसमें राष्ट्रीय संत चिन्मयानंद बापूजी स्वयं हो, तो इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते।
विश्व कल्याण मिशन आगरा इकाई द्वारा आगामी नववर्ष के प्रथम दिवस से रोहता में श्रीमद् भागवत कथा का भव्य आयोजन होने जा रहा है, जिसके लिए भव्य पंडाल निर्माण किया जा रहा है। इसी को लेकर कथा के कार्यालय का उद्घाटन वरिष्ठ समाजसेवी मुरारी लाल गोयल, पेंट सुमन गोयल, भगवान दास बंसल, दुर्गा प्रसाद घीवालों ने संयुक्त रूप से फीता काट कर किया।
और समुचित व्यवस्था कथा पंडाल में उसको पूरा सैनिटाइजर्स बनाया जा रहा है। इसको कोविड के प्रोटोकॉल के तहत हर भक्त को एक यहाँ मास्क और सैनिटाइजर से उसको पूरा उसका जो कोविड का जो प्रोटोकॉल है उसका पालन करते हुए कथा आयोजन समिति अपने भक्तों को पंडाल में भेजेगी।
कल्याण मिशन ट्रस्ट द्वारा आयोजित ग्वालियर रोड रोहता में पीएस गार्डन में जो कथा होने जा रही है, वहाँ पर आज उसका कार्यालय का उद्घाटन किया गया, क्योंकि सारी व्यवस्थाएँ कार्यालय से ही चलती हैं। तो आज उसका उद्घाटन करके नहीं है, सभी को सभी व्यवस्थाओं में सुचारित करने के लिए सबको अग्रणीय किया कि भाई सभी लोग इस तरह की जो व्यवस्था है उसको देखें। और सभी आगरावासी व क्षेत्रवासियों से निवेदन है कि कलश यात्रा में आप सभी माताएँ जो हमारी कलश यात्रा निकलने जा रही है, वो एक भव्य ही रूप लेने जा रही है। उसमें हमारे सतगुरुदेव श्री चिन्मयानंद बापूजी विराजमान होंगे और आगे आगे माताएँ बहनें होंगी, पीछे पीछे हमारे सतगुरुदेव होंगे, जिनके आगमन की खुशी में आज हमारा पूरा रोहता के सभी भक्तगण एक उत्साहित हैं, कथा के लिए ललायित हैं।
सेवला ग्वालियर रोड पर खोले गए इस कार्यालय से कथा की सभी गतिविधियों का संचालन किया जाएगा। कलश यात्रा के लिए पर्चियाँ काट भक्तों को आमंत्रित किया जा रहा है। माना जा रहा है कि करीब 2100 कलशों के साथ यात्रा निकाली जाएगी। विश्व कल्याण मिशन ट्रस्ट के ट्रस्टी और सेवा आगरा के संस्थापक अध्यक्ष मुरारी लाल गोयल पेंट ने बताया कि नववर्ष के पावन अवसर पर राष्ट्रीय संत चिन्मयानंद बापूजी के मुखारविंद से क्षेत्रीय लोगों को कथा अमृत मिलेगा, जिससे पूरे साल जीवन में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहेगी। पंडाल को कोरोना के प्रोटोकॉल के हिसाब से प्रतिदिन सैनिटाइज किया जाएगा। प्रतिदिन सामाजिक सरोकार को समर्पित कथा का भाव जनमानव में जागृत किया जाएगा। सेवा आगरा की संस्थापिका सुमन गोयल ने सभी क्षेत्रवासियों को कथा श्रवण करने के लिए आमंत्रित किया और कहा कि बापूजी के मुखारविंद से कथा सुनकर जीवन लाभ लें।
मैं समझता हूँ ये जो धार्मिक आयोजन हो रहा है, ये सबसे पहली बार बापूजी कर रहे हैं। बापू चिन्मयानंद जी का कार्यक्रम प्रथम बार हो रहा है और ये हम लोगों के लिए बड़े सौभाग्य का विषय है और इसका हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकें, उतना ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएँ, अपने सब परिवार के साथ यहाँ पर अपना उपस्थित रह कर के और धर्म का लाभ उठाएँ। यही मेरी सभी भक्तों से, सभी बहनों से, सभी से बहुत बहुत प्रार्थना।
वर्ष 2023 की शुरुआत के प्रथम दिवस से शुरू हो रही श्रीमद् भागवत कथा में राष्ट्रीय संत चिन्मयानंद बापूजी भक्त प्रेमियों को कथा का अमृत पिलाने के साथ जीवन में सामाजिक सरोकारों को अपनाने का भी आग्रह करेंगे। सी न्यूज़ के लिए अनिल कुमार।